चलिए very very good evening start करें। आज फर्स्ट क्लास एक तरीके से लास्ट क्लास में हमने देखा था क्या इंडेक्स है क्या नहीं है, ये सारी चीजें, जिसमें से हम फर्स्ट चैप्टर, पहले मैं वो चैप्टर कराना चाहता हूं आपको जो पहले थोड़ा सा आता है आपको, ठीक है ना, और एग्जाम में भी पूछा जाएगा लगभग लगभग। कौन सा चैप्टर करें पहले, final account करें पहले या फिर डेप्रीशिएशन, बताओ। final account तो पहले करा हुआ है, है ना, डेप्रीशिएशन भी करा हुआ है, तो पहले final account कर लेते हैं तो, क्योंकि वो करा हुआ है, जल्दी करना है खत्म उसको। और ये 15 मार्क्स का पूछा जाएगा, 15 नहीं 20 का आएगा। तो अब देखो bcom के अंदर आपको पता होना चाहिए कि एक क्वेश्चन 20 नंबर का आएगा आपका, 20 से 18 नंबर का वेटेज रहता है। और सर ये रहेगा हमारा कितने नंबर का, मैक्सिमम मार्क्स 20 का। और final account में बात करूं तो इंक्लूडिंग जीएसटी है इसमें, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा स्पीड में लेके चलूंगा क्योंकि आपके पास सिर्फ और सिर्फ 3 महीने हैं। और चैप्टर मैंने लास्ट क्लास में बताया था 12-13 चैप्टर के आसपास, जो भी 8-10 चैप्टर बन रहे थे वो चैप्टर है, और 3 महीने हैं। और आपका सेमेस्टर 1 बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा आगे सेमेस्टर 2 के लिए। सेमेस्टर 2, 3, 4, अगर आपके सेमेस्टर 1 में अच्छे मार्क्स नहीं आए तो फिर बड़ी दिक्कत होती है। और हर किसी काम के लिए ना आपको 50% चाहिए आप, क्योंकि देखो bcom हमेशा याद रखना लाइफ में, आप 12th पता है क्यों पढ़ाई करते हो, आप सबसे पहले पढ़ते हो फर्स्ट से लेके 10th तक, है ना। हमें उस टाइम पे कोई ये नहीं बताता, क्योंकि बताना भी नहीं चाहिए था, फिर बच्चा पढ़ेगा कैसे। 10th तक आप सिर्फ बेसिक नॉलेज लेते हो, मतलब कोई हर बच्चा आपके जैसा है, कोई स्पेशल नहीं है। आपके साथ में फ्रेंड भी वही पढ़ रहा है और कोई भी वही पढ़ रहा है, सभी एक जैसा पढ़ रहे हैं। लेकिन जैसे ही आप क्या करते हो, 11th में आते हो तो आप स्पेशल स्किल की तरफ बढ़ जाते हो, कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस, है ना। और कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस के अंदर अब जो आपको आगे फर्दर करना है, आपने 11वीं 12वीं पढ़ा और इसके अंदर मेजरली फोकस होता है हमारा कुछ न्यू सीखना और प्लस दूसरे हमारे मार्क्स फोकस होते हैं। इसको भी करके हमें कोई फायदा मिलता नहीं है। वैसे आपने देख लिया, 12th पास कर लिया तो ऐसे कोई आपको नौकरी वगैरह मिलेगी नहीं इसके बाद भी। अब आप कर रहे हो क्या, ग्रेजुएशन। अब ग्रेजुएशन जो करोगे ना, इसका एक ही पर्पस होगा।
जॉब, जिसके लिए आप इस दिन से पढ़ रहे हो, ठीक है ना। तो बहुत सारे बच्चों को मैं ये कहना चाहूंगा कि उनका ना एक मेंटेलिटी बना होता है कि सर bcom तो हो जाएगा, या ऑनर्स हो या प्रोग्राम है, हो जाएगा, इसके साथ के साथ क्या लेके चले। अगर कोई बच्चा मुझसे कहता है सर ग्यारहवीं बारहवीं तो मैं कर ही लूंगा ऐसे ही, मुझे करना सीए है, ये बताओ कि सीए की पढ़ाई कैसे करें। अगर आपके ग्यारहवीं बारहवीं के अकाउंट्स नहीं आती तो क्या आप सीए की तैयारी कर सकते हो? कभी नहीं होगी आपकी तैयारी, ठीक है ना। तो उसी तरीके से अगर आपने यकीन मानना, मैं आपके du का सिलेबस को मैं बोलूं, अगर आपने bcom पढ़ करके, एक होता है देखो कई बार bcom के अंदर ये भी ट्रेंड रहता है, अभी धीरे धीरे जब जाओगे तो सारा खेल टेन ईयर वगैरह का होता है, तो आपके अगर आ, कुछ क्वेश्चन सेलेक्टेड होते हैं कि हर बार पूछे जाते हैं और आपको पता होता है इस चार पांच क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो आना है, तो हम क्या करते हैं उस चार पांच क्वेश्चन को याद करके चले जाते हैं, सो दैट हमारा एग्जाम क्या हो जाए, अच्छा चले जाए, बस। वो सबसे बड़ा बिगेस्ट मिस्टेक होता है, क्योंकि हमने क्या करा, वो चीजें नहीं पढ़ी जो चीजें हमें पढ़नी चाहिए। अगर आपने bcom को बहुत ईमानदारी से पढ़ा तो आपके आने वाले आगे कोई भी कोर्स हो, bcom के बाद जो बच्चे जनरली करते हैं ना, चाहे बच्चा एमकॉम करे, चाहे बच्चा एमबीए करे, चाहे बच्चा सीए करे, चाहे बच्चा सीएस, एनी कोर्स करे, कोई दिक्कत नहीं आएगी और किसी में कोचिंग लेने की जरूरत नहीं है। बच्चे मैं देखता हूं जो बच्चे सीए करते हैं स्पेशली, दो दो लाख रुपए ट्यूशन फीस लगती है उनकी, डेढ़ डेढ़ लाख एक एक लाख रुपए ट्यूशन फीस जाती है। और bcom अगर आपने अच्छे से कर लिया ना तो मेरा मानना है इंटरमीडिएट से टफ bcom का सिलेबस है, ज्यादा सिलेबस है। आपको टोटल तीन साल में पता है कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं? एक सम, साल में चौदह यानी बयालीस सब्जेक्ट पढ़ने हैं, और सीए इंटरमीडिएट में सिर्फ आठ। तो बहुत डिटेल सिलेबस रहता है। तो मैं ये कहूंगा कि आपको स्टार्टिंग से ना एकदम बढ़िया से पढ़ के चलना है इसके अंदर, ताकि आपको आगे चल के दिक्कत ना हो। और जितने भी कोर्सेज लिखे हैं ना, इन सभी कोर्सेज में अगर आपके पचास परसेंट बनते हैं तो तो आप आगे ये M B A, M com, C A, C S या बैंक के अंदर जाने का कर सकते हो। अगर पचास परसेंट नहीं बना तो नहीं जा पाओगे, क्योंकि उनका पहला ही कंडीशन होता है candidate must be graduate at least fifty percent. अब मान लो आप ग्रेजुएट तो हो गए, अब ग्रेजु अगर सेम मान लो आप बारहवीं पास कर लेते हैं और आप चौंतीस परसेंट से करते हो और कोई कॉलेज आपको एडमिशन ही नहीं देता चौंतीस परसेंट, हर कोई बोलता है भैया हम एडमिशन उसी को देंगे जिसके चालीस परसेंट हो, तो क्या आपके ट्वेल्थ पास करने का कोई फायदा होगा? जवाब है सर कोई फायदा नहीं है ट्वेल्थ पास करने का, तो है ना, क्योंकि आपका ट्वेल्थ के बाद की पढ़ाई रुक गई। सेम ऐसे आपकी कॉलेज के बाद का एजुकेशन रुक जाएगा इन केस आप वहां पे रुकते हो तो।
फाइनल, अब दोबारा final account का पहले भी जो करा है विद जीएसटी करेंगे इसके अंदर, जो जीएसटी के साथ है हमारा, ठीक है ना। तो चलिए final account स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले final account जो है ना, क्यों कराया जाता है, ताकि आप बिजनेस की दो चीजें पता कर पाओ। एक आपका प्रॉफिट एंड लॉस और दूसरा बैलेंस शीट। दो चीजों के लिए करते हो बेसिकली, एक प्रॉफिट एंड लॉस और एक बैलेंस शीट। अब प्रॉफिट एंड लॉस भी दो पार्ट में बढ़ जाते हैं हमारे। एक होता है हमारा ग्रॉस प्रॉफिट, एक होता है हमारा नेट प्रॉफिट, ठीक है। एक होता है ग्रॉस प्रॉफिट, एक होता है नेट प्रॉफिट। बैलेंस शीट के जानने के लिए आपको दो चीजों की नॉलेज होनी बहुत जरूरी है। एक है हमारा एसेट और एक है हमारा लायबिलिटी। अभी जो फिलहाल हमारे इस टर्म्स यानी इस सेमेस्टर में बैलेंस शीट है, वही जो पुरानी बैलेंस शीट जो सीखते आए हो आप टी शेप वाली, वही है। ऐसा कोई स्पेशल बैलेंस शीट नहीं है। आपने ट्वेल्थ में एक बैलेंस शीट याद करी थी हेडिंग वाइज, वो वाला नहीं है, सिंपल बैलेंस शीट, वो सेकंड सेमेस्टर में आएगा वो वाला बैलेंस शीट, ठीक है। तो एक ग्रॉस प्रॉफिट, एक नेट प्रॉफिट। सर सबसे पहले आपको निकालना होता है ग्रॉस प्रॉफिट नंबर वन, और फिर आपको निकालना होता है नेट प्रॉफिट नंबर टू, और फिर फाइनली बैलेंस शीट बनता है हमारा, ठीक है। सर ग्रॉस प्रॉफिट को निकालने के लिए आपको नॉलेज होना चाहिए direct expense and indirect expense. और सर नेट प्रॉफिट निकालने के लिए, सॉरी मैंने यहाँ गलत लिखी है, डायरेक्ट इनकम। डायरेक्ट इनकम के अंदर मात्र एक ही चीज आता है, एक्सपेंस बहुत सारा है वो देखेंगे। डायरेक्ट इनकम के अंदर सिर्फ आएगा सेल्स, और इसके लिए चाहिए क्या, इनडायरेक्ट एक्सपेंस या फिर इनडायरेक्ट इनकम, इनडायरेक्ट इनकम। अब पहले हम इसके बीच में डिफरेंस जानना बहुत जरूरी है डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, ठीक है ना। तो सर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट को एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लो आप कोई भी एक बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं। अब आपके ना बिजनेस दो तरीके के होते हैं।
मैं एक सिंपल से एग्जांपल से समझाता हूँ। दो तरीके के बिजनेस हो सकते हैं आपके, और जो बड़ा बिजनेसमैन होते हैं ना उसके दो ही दुकान होती है ऑलवेज। सर दो दुकान कौन कौन सा है? एक होता है हमारा फैक्ट्री और एक होता है हमारा ऑफिस कह लो, शोरूम कह लो। अब फैक्ट्री में क्या होता है हमारा सामान बताओ बनेगा, और जो बना के हम क्या करेंगे ऑफिस में, शोरूम में बेचेंगे, यही कहानी होती है। तो जो ये कहानी है ना कि हमारा ये दोनों भी कहीं ना कहीं आपस में कनेक्टेड होता है, है कि नहीं? क्योंकि जो भी सामान फैक्ट्री में बनाते हैं वो हम कहाँ भेज देते हैं, ऑफिस में, फिर बिकता है। फैक्ट्री में क्या-क्या काम हो सकता है एक बार उसको भी जान लेते हैं हम। फैक्ट्री के अंदर ना सामान जो खरीदा जाता है वो खरीदा जा सकता है कहां-कहां से, अलग-अलग जगह से। अगर मैं फैक्ट्री की बात करूं तो यहां सामान खरीदा जा सकता है या तो इन इंडिया से, ठीक है, इंडिया से सामान खरीदोगे, या फिर दूसरा ऑप्शन आपके पास होता है आउटसाइड। जैसे कि अब तो वैसे गवर्नमेंट ने काफी ज्यादा जोर दिया है, काफी ज्यादा बोला है कि भाई मेड इन इंडिया करो, लेकिन उससे पहले आपको पता था, और इनफैक्ट अभी भी सारा प्रोडक्ट चाइना से आता था, और फिर हम क्या करते थे यहाँ पे बस उसको असेंबल करते थे। असेंबल का मतलब क्या होता है, जोड़ के और बेच देना, यही काम करते थे। जब सारा प्रोडक्ट हमारा चाइना से आ रहा था तो उस सिचुएशन में ना हमें एक खर्चा बियर करना होता है जिसको बोलते हैं हम इंपोर्ट ड्यूटी। सर ये काइंड ऑफ क्या है, टैक्स है। जब हम सामान खरीदते हैं ना, कहां से खरीदते हैं, जब इंडिया के बाहर से सामान खरीदते हैं तो एक प्रकार का हमें टैक्स देना होता है जिसको क्या बोलते हैं, इंपोर्ट ड्यूटी। अगर आप इंडिया के अंदर ही वो सामान बनाते हैं तो एक प्रकार का टैक्स देना होता है जिसको बोला जाता है एक्साइज ड्यूटी। ठीक है, कई बार वर्ड आएगा ये, अगर बाहर से सामान लोगे तो आपको देना पड़ेगा इंपोर्ट ड्यूटी, और जो इंडिया के अंदर ही सामान आप बनाते हो तो वहां पे भी एक टैक्स आपके ऊपर लगा देती है government, that is excise duty. लेकिन इंपोर्ट ड्यूटी जो होता है वो बहुत हैवी होता है। मान लेते हैं अगर सौ रुपए का सामान है ना, तो ऐसा भी पॉसिबल है कि सौ रुपए का टैक्स हो, पॉसिबिलिटी है। लेकिन जो आपका एक्साइज ड्यूटी होते हैं ना, वो एक परसेंटेज है दस परसेंट। इस परसेंटेज का हमारे एग्जाम में कोई रोल नहीं है, बस एक जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको सामान लाना है, जब कभी भी सामान लाओगे तो आप सामान जब लेके आओगे तो आप बाय रोड या बाय शिप, बाय एयर लेके आओगे। तो जब कभी भी आप सामान लाते हो ना, तो यहाँ पे हमें किराया देना होता है सामान का। जैसे ये है, ठीक है, तो जो ट्रांसपोर्टेशन है इसको हमें देना पड़ता है किराया। किराए को हम बोलते हैं कैरेज, या इसी किराए को बोलते हैं फ्रेट, ठीक है ना। इसी को हम कार्टेज भी बोल देते हैं। इसी को क्या बोल देते हैं, कार्टेज। और सामान को लाने के लिए आपको ये पैसा देना पड़ेगा, किसी से भी मंगवाओ आपको तो पैसा देना ही पड़ेगा उस ट्रांसपोर्ट एजेंसी को। और यहाँ पे ना आपके फैक्ट्री के अंदर जो वर्कर काम करते हैं ना, जनरली इस फैक्ट्री के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोग ना पता है किस टाइप के होते हैं, मजदूर टाइप के। मजदूर टाइप के मतलब कि वो कंप्यूटर वगैरह पे ज्यादा काम नहीं होता उनका, उनका अ, सामान को उठाना, इधर रखना, मशीन चलाना, इस टाइप का काम होता है, मजदूर जैसे बोलते हैं। तो जो इनको तनख्वाह दी जाती है ना इस मजदूर को, उसको हम बोलते हैं वेजेस। और फैक्ट्री के अंदर जनरली इलेक्ट्रिक का जो यूज होता है ना, बहुत ज्यादा यूज होता है इलेक्ट्रिक का फैक्ट्री के अंदर। तो सर फैक्ट्री के अंदर जो इलेक्ट्रिक का यूज होता है वो एक पावरफुल होता है। हमारे घर में तो छोटा मीटर लगा हुआ है, इसी से चल जाएगा। अगर अपने घर वाले मीटर में ना आप चार पाँच एसी ऐड करोगे ना, और बहुत सारी चीज आपने कई बार देखा होगा, ज्यादा चीजें अगर चला दो ना अपने घर में आप, जैसे आपने गीजर भी चला दिया और तीन चार एसी भी कनेक्ट कर दिया, तो उस केस में मीटर में आग भी लग सकता है, उतना पावर ही कैपेसिटी नहीं है उसकी। लेकिन फैक्ट्री के अंदर तो हैवी हैवी ड्यूटी की चलती है और चौबीस घंटे चलती है वहाँ पे मशीनें, तो वहाँ पे बहुत हैवी में यूज होने वाली चीज है। तो वहाँ पे जो भी कुछ यूज होता है ना इलेक्ट्रिसिटी, तो उसको इलेक्ट्रिसिटी ना बोल के उस इलेक्ट्रिसिटी को हम नाम देते हैं पावर। कई जगह पे तो ये बिजली से चलता है, कई जगह पे ना वहाँ पे डीजल वगैरह भी यूज होता है जनरेटर से चलाने के लिए। अब तो जनरेटर अब आ गया ना, सोलर वगैरह आ गया, लेकिन पहले के टाइम पे क्या था, जनरेटर से डीजल को जो है, जनरेटर को जो है डीजल से चलाते थे। और कई बार पहले कोल का भी यूज होता था, कोयले का, ठीक है ना, कोल का यूज होता था चलाने के लिए यहाँ पे। इसके बाद आप जो भी यहाँ पे सामान बनाते हो उसके ऊपर एक खर्चा होता है सामान बनाने को, जिसको हम पता है क्या बोल देते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस।
मतलब माल को बनाने का एक तरीके से खर्चा हो गया, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हो गया, ये पावर हो गया, ठीक है। सेम हमारा सारा काम यहाँ पे हो जाएगा। अब फैक्ट्री कई बार ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्री जो होता है ना हमारा, वो किराए पे नहीं लेते, क्योंकि फैक्ट्री कहाँ बनाओगे, शहर के बीचों बीच नहीं बना सकते आप। फैक्ट्री बनाओगे कहीं बहुत दूर में, और वहाँ की जमीन जैसे खेत वगैरह में दूर बना लिया आउटसाइड में, तो वहाँ की जमीन जनरली सस्ती होती है कंपेरेटिवली टू आपका रेजिडेंशियल एरिया में। तो फैक्ट्री रेंट पे नहीं होता, अपना ही होता है। अगर रेंट पे हुआ तो इसका जो रेंट होगा वो होगा फैक्ट्री रेंट, ठीक है ना, अदरवाइज रेंट पे होता नहीं है। हाँ, गोडाउन वगैरह हम रेंट पे ले लेते हैं, क्योंकि गोडाउन फिक्स नहीं है कि हमें हमेशा चाहिए। जब सामान ज्यादा हो जाता है तो गोडाउन की आवश्यकता होती है, और सामान जब कम मात्रा में बना होता है तो गोडाउन चाहिए नहीं हमें। अब ज्यादा सामान और कम सामान गोडाउन चाहिए तो हम उसको किराए पे ले लेते हैं। तो यहाँ पे आपका एक मतलब फैक्ट्री का जो भी सामान को रखने के लिए, जो भी यहाँ गुड्स होते हैं, उस गुड्स को सामान को रखने के लिए हम क्या करते हैं, गोडाउन, और उसका भी रेंट हो सकता है हमारा, ठीक है ना। इसको पावर और एक दो नाम से और भी जानते हैं, उसको भी मैं लिख देता हूँ। पावर के बाद हीटिंग एंड लाइटिंग भी बोल देते हैं कई बार, हीटिंग एंड लाइटिंग, ठीक है। तो ये सारी कहानी कहाँ की है सर? ये फैक्ट्री के अंदर की कहानी है। अब जैसे ही आपका माल बन के तैयार होता है ना, आप क्या करते हो उस सिचुएशन में अपने माल को भेज देते हो। कहाँ भेज देते हो सर? ऑफिस में। अब जब ऑफिस में भेजते हो तब भी आपका ये जो है ना, इसका खर्चा आएगा, इसका किराया आएगा, इसको भी कैरेज बोलेंगे। लेकिन फर्क ये है कि ये सामान को लाने का है, तो लाने के टाइम पे आपका क्या हो रहा है, इन, तो इसलिए कई बार इसके वर्ड के आगे इन वर्ड लगा दिया जाता है, ठीक है ना, कैरेज इनवर्ड, कार्टेज इनवर्ड लगा दिया जाता है। अब यहाँ से सामान भेज रहे हो, दैट इज आउट, तो कई बार सामान के आगे ना जैसे कैरेज है तो मैं इसको बोल सकता हूँ कैरेज आउटवर्ड। और जनरली ऑफिस के अंदर भी वर्कर काम करेंगे, तो यहाँ ऑफिस के अंदर ना वर्कर जनरली मजदूरी वाला काम नहीं करते, इनको दिया जाता है सैलरी, इनको दिया जाता है सैलरी।
जो ऑफिस में काम करते हैं ना उनको क्या देते हैं हम? सैलरी, क्योंकि वो एक अच्छे लेवल पे काम कर रहे होते हैं। अब लेकिन ऑफिस में भी कुछ होते हैं जो वर्कर का काम करते हैं, सामान उठाना रखना, उसको भी दिया जाएगा वेजेस, लेकिन फर्क होगा ये ऑफिस का होगा और वो फैक्ट्री का होगा। और ज्यादा से ज्यादा ऑफिस जो रखते हो ना आप, ऐसे एरिया में रखते हो जहाँ पे आपको सब देखे जाने, यानी अच्छे जगह पे। तो वहाँ पे जनरली मकान लेना मुश्किल हो जाता है। तो रेंट जो होता है ना, अगर मैं सिर्फ बोलूं मैं रेंट पेमेंट कर रहा हूँ, तो हमेशा याद रखना है आपको किसका रेंट जा रहा होगा, ऑफिस का जा रहा होगा। अगर मैं बोलता हूँ फैक्ट्री का रेंट, तब समझना फैक्ट्री का। अगर मैं सिर्फ रेंट वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो किसका होगा, ऑलवेज ऑफिस का रेंट होगा, ठीक है ना। ऐसे ही ऑफिस में मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो लाइट जलेगी ना, वो लाइट बहुत हैवी नहीं होगा, तो ये सिंपल होगा आपका बिजली का बिल यानी इलेक्ट्रिसिटी बिल। इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सिंपली आपका होगा इलेक्ट्रिसिटी बिल, ठीक है। और भी ऑफिस में बहुत सारे खर्चे होते हैं आपके, जैसे कोई भी एडवर्टीजमेंट करना है ऑफिस से होगा, या फिर कोई भी स्टेशनरी का खर्चा है ऑफिस से होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपके दो जगह के खर्चे आपके डिवाइडेड हैं। कुछ खर्चे तो आपके ऐसे हैं जो कि जैसे कि मान लो अगर मैं बात करूँ तो कुछ खर्चे आपको ऐसे दिख रहे होंगे जो कि किसके, हमारे फैक्ट्री के, और कुछ खर्चे आपके ऐसे हैं ऑफिस के। तो जितने खर्चे आपके सारे के सारे जितने भी खर्चे आपके फैक्ट्री के होंगे उन खर्चों को हम डायरेक्ट एक्सपेंस बोलेंगे, और जो खर्चे ऑफिस का होगा उसको क्या बोलेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। जो खर्चे आपके कहाँ के हैं, फैक्ट्री के, उसको कौन से खर्चे का नाम देंगे, डायरेक्ट, और जो ऑफिस के हैं उसको क्या बोलेंगे। तो सर फैक्ट्री के जितने भी खर्चे हैं वो सारे के सारे अगर डायरेक्ट हैं तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे जो आएगा वो आएँगे फैक्ट्री के खर्चे। यानी आपको अगर trading account सीखना है बनाना तो आपको डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस की नॉलेज होनी जरूरी है। और डायरेक्ट एक्सपेंस कौन से खर्चे होते हैं, फैक्ट्री के। और अगर हम बात करते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंस तो ये कौन से खर्चे होते हैं हमेशा, ऑफिस के। और इन डायरेक्ट इनकम में सिर्फ एकमात्र चीज है वो है सेल्स, और कुछ भी नहीं है। और ऑफिस के अंदर क्या है, सारी चीजें जितने भी खर्चे होते हैं, इनकम बहुत सारे हो सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि हो सकता है रेंट रिसीव या कमीशन रिसीव and etcetera. और भी चीजें हैं जैसे जैसे आएंगी वो हम देखते जाएंगे, ठीक है ना। सर इस ग्रॉस प्रॉफिट को निकालना कैसे जाएगा, यानी आप ग्रॉस प्रॉफिट फाइंड करोगे एक नेट प्रॉफिट, तो ग्रॉस प्रॉफिट जो निकलेगा ना इसके लिए हमें एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, उस अकाउंट से निकालेंगे, that is called trading account. यानी आपको ग्रॉस प्रॉफिट निकालने के लिए आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा और उस अकाउंट का नाम क्या है, ट्रेडिंग। और trading account बनाओगे ग्रॉस प्रॉफिट, और उसके लिए क्या चाहिए आपको, डायरेक्ट। और नेट प्रॉफिट को निकालने के लिए एक आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, that is profit and loss account, ठीक है ना। इसके लिए एक अकाउंट बनाना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो यहां से हमें बस एक छोटे से पॉइंट्स पता चला कि डायरेक्ट एक्सपेंस क्या है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्या है, इसको हम आगे धीरे धीरे पढ़ेंगे। अब आते हैं सर फॉर्मेट की बात करते हैं। ट्रेडिंग और प्रॉफिट जो देख रहे थे ना, तो वो ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट, ऑल्दो आपको थोड़ा बहुत तो पहले से बहुत कुछ पता है इसके बारे में, फिर भी एक बार मैं फॉर्मेट बना लूं कि जिसने नहीं पढ़ा हो पहले, क्योंकि ये सेकेंड टर्म का चैप्टर होता है हमारा इलेवेंथ क्लास में। दोनों अकाउंट ना आमने सामने पेज पे ही बनाने थे। सबसे पहला अकाउंट है दैट इज, इसको बोलेंगे हम, दोनों अकाउंट इकट्ठे बनने, इसको हम नाम देंगे सीधा ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस को पी एंड एल, और यहां लिखेंगे फॉर द ईयर एंडिंग, जो भी साल का एंड का डेट है वो आ जाएगा, ठीक है। trading account के लिए आपको मैक्स टू मैक्स दस लाइनें छोड़ना है, जैसे कि मैं अपने एग्जाम मैं यहाँ पे मान लेता हूँ मेरा दस लाइन इसमें कंप्लीट हो जाएगा, ज्यादा से ज्यादा दस, इससे ऊपर नहीं छोड़ना ट्रेडिंग के लिए बस। और उसके नीचे का हिस्सा जो ये देख रहे हो ये सारा किसमें काउंट होगा, प्रॉफिट एंड लॉस में। यहाँ पे पर्टिकुलर, यहाँ अमाउंट, और ये हो गया हमारा बैलेंस शीट।
नीचे लिखेंगे एज एट और डेट आ जाएगा, ठीक है। इस साइड में आएगा लाइबिलिटी, इस साइड में एसेट्स अमाउंट, ठीक है। अब हम trading account या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की हम बात करें तो trading account में क्या-क्या आएंगे, सारे के सारे डायरेक्ट खर्चे फैक्ट्री वाले। मैं सिंपल सिंपल कुछ कुछ खर्चे यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले आपने लिखना है यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक ये बाहर आ जाएगा। फिर दूसरे नंबर पे आपका आएगा परचेज, और परचेज हमेशा अंदर के साइड लिखना है। इसमें से हम माइनस कर देते हैं, क्या माइनस कर देते हैं, परचेज रिटर्न, और परचेज रिटर्न का एक और नाम होता है रिटर्न आउटवर्ड, फिर ऐसे लिखना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे और भी खर्चे आ सकते हैं, जैसे आ सकता है एक्साइज ड्यूटी, जैसे अभी हमने देखा था पावर, और जैसे बोला कैरेज, ठीक है। और क्या आ सकता है सर, और भी यहाँ पे खर्चे, वेजेस, एम्प्लॉयर की जो सैलरी वगैरह देंगे, वेजेस, ये खर्चा हमने यहाँ लिख दिया। इनकम में तो सिर्फ मात्र एक चीजें रहेगी, बाय सेल्स, और इसको भी अंदर ही लिखेंगे, और अगर कोई रिटर्न हुआ तो यहाँ से माइनस कर देंगे सेल्स रिटर्न, ठीक है। अब इनका टोटल करेंगे हम। एक पॉइंट और इधर आता है, इसके ऊपर अभी मैं थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क लगा देता हूं। इधर एक और पॉइंट आता है क्लोजिंग स्टॉक, कब आता है नहीं आता उसकी बाद में बात करेंगे जब हम एडजस्टमेंट करेंगे, ठीक है ना। इसको ऐसे रहने देते हैं अभी। अब इधर से या तो यहाँ प्रॉफिट निकलेगा या तो इधर निकलेगा। अगर इधर निकलेगा तो क्या आएगा, ग्रॉस प्रॉफिट। थोड़ा स्पेस मैं इधर कर देता हूँ, उसको खर्चे कम कर देंगे। और ये ना लाइन आमने सामने होना चाहिए, ध्यान, ध्यान रखिएगा, ये ऊपर नीचे ना हो। ये आ गया, ये बैलेंसिंग फिगर आएगा।
अगर इस साइड बैलेंस निकला तो बाय साइड में तो क्या आएगा, ग्रॉस लॉस आएगा। सिंपल सी कहानी है। अगर यहाँ तक आप, आप एग्जाम में सही कर लेते हो तो आपको 5 नंबर मिल जाएंगे। ये 20 नंबर का क्वेश्चन आएगा, एक ही आपका 5 क्वेश्चन पूरे पेपर में आने, इससे ऊपर क्वेश्चन आएगा नहीं, तो 20 नंबर का एक ही सवाल आएगा और सिंपल सीधा सवाल आएगा, ठीक है। अब जो ये ग्रॉस प्रॉफिट आपने निकाला है ना, तो इस ग्रॉस प्रॉफिट को हम इस साइड ले जाएंगे, बाय ग्रॉस प्रॉफिट, इसी अकाउंट में यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे यूज हो गया है, ये जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो इधर यूज हो गया। अब इस साइड में सारे खर्चे लिख देंगे, जैसे क्या-क्या खर्चे हो सकते हैं, जैसे सैलरी, रेंट मकान का, ऑफिस का rent, commission, discount, trade expense, और क्या हो सकता है, और हो सकता है हमारा electricity bill, bad debts, general expense, interest, interest, depreciation, administration expense, बड़े सारे खर्चे हो सकते हैं जो कि आपको पता है जो कहाँ हो सकते हैं, ऑफिस के अंदर। तो सारे खर्चे यहाँ लिख देंगे। इनकम बहुत गिने चुने होते हैं, जैसे कि आपका डिस्काउंट रिसीव, जैसे कि रेंट रिसीव, जैसे कि कमीशन रिसीव।
और जैसे कि और भी एक्सेट्रा इनकम हो सकता है। यहाँ पे जो भी आंसर निकलेगा इसको यहाँ लिख देंगे टू नेट प्रॉफिट, और जो ये नेट प्रॉफिट निकलेगा हमारा ये ऑलवेज कहाँ चला जाएगा हमारा, बैलेंस शीट में चला जाता है, ठीक है। और इधर कुछ बैलेंस निकला तो उसके आगे लिखेंगे बाय नेट लॉस। अब इस लाइबिलिटी साइड में सबसे पहले आपने लिखना है कैपिटल, और जो भी आपका नेट प्रॉफिट हुआ है उसके अंदर ऐड कर दोगे। अगर नेट लॉस हुआ है तो इसी में माइनस कर देना, और अगर कोई ड्राइंग भी है तो वो भी माइनस हो जाएगा। और इनका टोटल इधर आ जाएगा, ठीक है। और बचे हुए जितने भी लाइबिलिटी है वो सारा लाइबिलिटी इधर आ जाएगा, जैसे कि bank loan, outstanding expense, bank overdraft, इसके बाद बिल्स पेबल, क्रेडिटर, ये सारा इधर आ जाएगा। और भी चीजें आ सकती है, एडवांस इनकम। इस साइड में एसेट्स आ जाएगा, क्या क्या आ जाएगा, building, furniture, stock, machinery, debtor, goodwill. हालाँकि मैं गुडविल लिख रहा हूं, आता नहीं है यहाँ पे गुडविल, हटा दो इसे। कुछ कंडीशन है, हम सीखेंगे उसमें पता चलेगा। डेटर के बाद बिल्स रिसीवेबल, कैश का बैलेंस, बैंक का बैलेंस, प्रीपेड, एक्रूड इनकम, ये इसको करने के बाद हमारा ये दोनों साइड जब हम क्वेश्चन करेंगे ना सिंपल सा, तो देखेंगे इसको करने के बाद ये दोनों साइड जब मैच हो जाता है तब हम मानते हैं कि हमारा क्वेश्चन क्या हो गया, डन हो गया, ठीक है ना। तो अभी तक हमने क्या क्या देखा, सबसे पहले तो भैया हमें एक प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट वही बनाना है जो कि 11वीं क्लास में था, इसमें कोई ज़्यादा मेजर चेंजेस है ही नहीं। अब इसके अंदर ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट दो अलग-अलग अकाउंट है, लेकिन हम इसको एक ही अकाउंट में मर्ज करके चलेंगे, ठीक है। और इधर क्या बना लेंगे हम, बैलेंस शीट। अब इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन देखेंगे, तो एक बार फटाफट से आप पहले एक बार नोट कर लो, यहाँ से नोट करो, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करेंगे। एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस बिल्कुल सही। final account मैंने यूट्यूब पे डाला हुआ है, लेकिन फिर वही कहानी है कि वो पुरानी वीडियोस हैं और पिछली बार क्वेश्चंस में कुछ नए एडजस्टमेंट आ गए थे, तो वो सारे एडजस्टमेंट अब हम करके चलेंगे। बुक जो लगेगी आपकी जे आर मोंगा बुक ले सकते हो आप।